Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारा nursing care plan on chronic obstructive pulmonary disease के बारे में। फर्स्टली सीओपीडी हमारा होता क्या है, ये हमारी लंग की डिजीज़ है जिसके अंदर जो हमारा एयर फ्लो होता है लंग्स के अंदर वो ब्लॉक हो जाता है, जिससे क्या होता है हमें डिफ़िकल्टी होती है हमें सांस लेने के अंदर। सो, उसी के लिए हम ये NURSING CARE PLAN बना रहे हैं। सो फर्स्टली इस फ्रंट पेज पे आपको क्या करना होता है, आपके कॉलेज का नेम, देन आप किस टॉपिक पे आपका NURSING CARE PLAN बना रहे हो वो, नीचे आता है आपका submitted to, submitted by and submission on, यानी सबमिटेड टू किस टीचर को आप सबमिट कर रहे हैं, सबमिशन ऑन किस डेट को आप सबमिट कर रहे हैं, सबमिटेड बाय आपका नाम, roll number, class X Y Z. So ये सभी चीज़ें आती हैं। देन उसके बाद आता है हमारा सेकंड पेज पे हमें करना होता है हमारा patient की प्रोफाइल। इसके अंदर हमें लिखना होता है हमारा patient का name, father's name, mother's name, उसका एज, सेक्स, ऑक्यूपेशन क्या है, वो करता क्या है, उसका मैरिटल स्टेटस क्या है, रिलीजन क्या है, उसका एड्रेस, वो कहाँ से बिलोंग करता है, कौन से वार्ड में वो एडमिट है, उसका बेड नंबर क्या है, उसकी एडमिशन की डेट क्या है एंड किस वो डायग्नोज से है। तो हम बना रहे हैं हमारा कोपिड यानी chronic obstructive pulmonary disease, so वो क्या हमारा डायग्नोज है। उसके बाद हम करेंगे patient की हिस्ट्री कलेक्ट। उसके अंदर हम देखेंगे patient की चीफ कंप्लेंट क्या क्या है, यानी patient को चेस्ट में पेन है, कफ है, सिक्रेशन है, डिस्पीनिया है, वीजिंग साउंड होते हैं ड्यूरिंग रेस्पिरेशन और फैटीग है। देन उसके बाद हम करेंगे patient की मेडिकल हिस्ट्री चेक, प्रेजेंट में कोई मेडिकल हिस्ट्री है या नहीं, यानी प्रेजेंट में तो है क्योंकि उसको कफ है, सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी है। सो ये भी क्या हमारी प्रेजेंट मेडिकल हिस्ट्री, पास में कोई मेडिकल हिस्ट्री नहीं थी, प्रेजेंट में कोई सर्जिकल है या नहीं है, पास्ट में कोई सर्जिकल हिस्ट्री है या नहीं है, वो सभी चीज़ इसके अंदर हमें मेंशन करनी होती है। देन उसके बाद हम चेक करेंगे patient की पर्सनल हिस्ट्री। उसके अंदर हम चेक करेंगे उसका न्यूट्रिशन एंड मेटाबॉलिक पैटर्न, वो क्या खाता है, क्या पीता है, अल्कोहल वगैरह तो कंज्यूम नहीं करता, ज़्यादा कैलोरी डाइट लेता है, वो क्या क्या डाइट लेता है, वो सभी चीज़ें इसके अंदर हम लिखेंगे। उसके बाद हम करेंगे patient का एलिमिनेशन पैटर्न। patient का एलिमिनेशन पैटर्न में हम इसमें लिखेंगे कि वो कौन कौन सी डाइट को एलिमिनेट कर रहा है, अभी कौन कौन सी डाइट वो ले रहा है, तो वो सभी चीज़ें इसके अंदर हम लिखेंगे। देन उसके बाद आता है हमारा एक्टिविटी एक्सरसाइज पैटर्न, जो patient की एक्टिविटी है वो क्या क्या करता था, एक्सरसाइज क्या क्या करता था।
उसके बाद हम चेक करेंगे patient का रेस्ट स्लीप पैटर्न, कितना वो सोता है, कब नहीं सोता, वो सभी चीज़ें इसके अंदर हम लिखेंगे। उसके बाद हम patient का सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस हम चेक करेंगे, जिसके अंदर उसकी एनुअल इनकम कितने है, फैमिली में कौन कौन है, उसका जो सराउंडिंग है जहाँ पे वो रहता है वो कैसा है। सो वो सभी चीज़ें हम सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के अंदर patient की मेंशन करेंगे। उसके बाद बनाएंगे हम फैमिली ट्री। फैमिली ट्री में हमारे कुछ की पॉइंट्स है वो आपको याद रखने हैं। फर्स्टली आप जो भी की पॉइंट में ड्रॉ करें, जो भी बना रहे हैं, वो आपको अलग से मेंशन करने होते हैं कि आप किस चीज़ को किससे डिनोट कर रहे हैं। लाइक हम स्क्वायर को डिनोट कर रहे हैं मेल से, सर्कल को डिनोट कर रहे हैं हम फीमेल से, और हम स्क्वायर के अंदर हम क्रॉस कर रहे हैं तो वो उसको डिनोट कर रहे हैं हम फीमेल patient से। आप और भी ऐड कर सकते हैं लाइक एच एंड डब्ल्यू, यानी हेल्थी हेल्दी एंड वेल्थ है वो patient है, वो सब चीज़ें इसके अंदर हम मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद हम बनाएंगे हमारा फैमिली चार्ट। फैमिली चार्ट के अंदर हम patient की फैमिली जितने मेंबर्स हैं उनके सभी के नेम, उनकी एज, उनका सेक्स क्या है, रिलेशन क्या है patient से, उनका सभी का ऑक्यूपेशन क्या है वो यहाँ पे लिखेंगे, और हेल्दी है या नहीं है वो सभी चीज़ें हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। अगर आपको pdf चाहिए तो मेरे telegram का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से जाके भी आप जो है pdf ले सकते हैं। और अगर फर्दर आपको किसी भी टॉपिक के नोट्स चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। Then उसके बाद करेंगे हम फिजिकल एग्जामिनेशन, जिसके अंदर हम चेक करेंगे patient की जनरल अपीयरेंस, यानी हेड टू टो एग्जामिनेशन हम इसके अंदर करते हैं। Patient का बॉडी बिल्ड कैसा है, हाइजीन कैसी है, उसकी लुक कैसी है, मेंटल स्टेटस कैसा है patient का, कॉन्शियस है या नहीं है, मेमोरी में लॉस है या नहीं है, माइंड स्टेटस कैसा है, एंग्जाइटी है हॉस्पिटलाइजेशन की वजह से, तो वो सभी चीज़ें इसके अंदर हम चेक करेंगे। उसके बाद हम हेड एंड फेस देखेंगे, हेयर टेक्सचर कैसा है, पेन है या नहीं है, राउंड असिमेट्रिकल जो फेस है वो कैसा है, ये सभी चीज़ें हम इसके अंदर चेक करेंगे। Then उसके बाद हम करेंगे ईयर, ईयर में डिस्चार्ज प्रेजेंट है या नहीं है, हियरिंग कैसी है, पेन कैसा है, ये सभी चीज़ें इसके अंदर हम हमारी वन हर एक चीज़ के अंदर हम हेड टू टो एग्जामिनेशन के अंदर हम चेक करते हैं। Then हम चेक करेंगे आई, आई के अंदर विज़न कैसा है, आई लिड्स कैसा है। Then बात आती है हमारी नोज़ की। नोज़ के अंदर हम चेक करेंगे हमारा डिस्चार्ज है या नहीं है। माउथ, थ्रोट एंड नेक के अंदर हम चेक करेंगे टीथ कैसी है, टंग कैसी है, वॉइस कैसी है, कलर कैसा है और फेरेंक्स कैसे है patient की। वॉइस है वो क्लियर नहीं है क्योंकि उसको ब्रीथिंग प्रॉपर तरीके से नहीं आ रही है। Then उसके बाद हम चेस्ट एंड लंग चेक करेंगे, लंग्स में एबनॉर्मल एबनॉर्मलिटी है हार्ट रेट में भी, क्योंकि वो उसको डिफ़िकल्टी हो रही है लंग्स लंग्स में ऑब्स्ट्रक्शन है वो प्रॉपर तरीके से हमारा एयर जो है फ्लो है ऑब्स्ट्रक्ट हो रखा है, जिसकी वजह से जो हमारी हार्ट रेट है वो भी नॉर्मल नहीं है, रेस्पिरेटरी रेट है वो भी हमारा नॉर्मल नहीं है। तो ये से क्या हमारी एबनॉर्मलिटी है।
देन हम एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करेंगे, इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, ये सभी चीज़ें क्या है patient की नॉर्मल है। सर्कुलेटरी सिस्टम, ब्लड प्रेशर कैसा है, पल्स रेट भी हमारी एबनॉर्मल एडिमा प्रेजेंट है या नहीं है, तो ये सभी चीज़ें इसके अंदर हम चेक करेंगे। देन उसके बाद हम वाइटल साइंस चेक करेंगे patient की। इसके अंदर हमें लिखना है हमारा वाइटल साइंस क्या क्या हमने वाइटल साइंस लिए patient की डे वन, मतलब जिस भी दिन से patient हॉस्पिटल में एडमिट रहा है और टिल जब तक वो डिस्चार्ज हुआ तब तक हम ये हमारा चार्ट रेगुलर बनाएंगे। तो डे वन में ये सभी चीज़ें blood pressure, pulse rate, pulse rate, respiratory rate, temperature, ये सभी हमारी patient की नॉर्मल रेंज इतनी होती है हमारी एवरेज। देन रिमार्क्स हम कैसे देंगे, हमारी क्या है प्रॉब्लम है नहीं है, नॉर्मल है, हाई है, ज़्यादा है, सो सभी चीज़ इसके अंदर मेंशन करेंगे। उसके बाद करेंगे हम इन्वेस्टिगेशन, जिसके अंदर हम patient के लैब टेस्ट कराते हैं। तो इसके अंदर हम इन्वेस्टिगेशन नेम जो दो जो जो हमने इन्वेस्टिगेशन कराया like W B C, R B C, neutrophils, जितने भी हमने हमारे इन्वेस्टिगेशन कराए हैं वो सभी चीज़ें इसके अंदर हम मेंशन करेंगे। देन साथ ही साथ हम नॉर्मल वैल्यू लिखेंगे, कितनी नॉर्मल वैल्यू तो, और हम patient की वैल्यू लिखेंगे। देन हम रिमार्क्स देंगे patient को। अगर आपको pdf चाहिए, मैं फिर बोल रही हूँ कि मेरे telegram चैनल पे आपको pdf मिल जाएगा, सो ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप साथ के साथ नोट डाउन करना चाहते हैं तो वो भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा ये सभी क्या हमारे लैब टेस्ट है, यूरिया हो गया, ब्लड शुगर हो गया, सीरम हो गया, अमीनोसाइड्स हो गया, एस पोटाशियम हो गया हमारा, एस गोट हो गया, एस जी पी टी हो गया, ये सभी क्या हमारी लैब इन्वेस्टिगेशन है। देन उसके बाद आता है हमारा रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन। अगर आपने कोई भी रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन कराया चेस्ट के लिए, लाइक चेस्ट एक्सरे हो गया हमारा, सीटी स्कैन हो गया, एमआरआई हो गया, तो वो सभी चीज़ें इसके अंदर हम लिख सकते हैं। अगर आपने और कोई भी टेस्ट कराया है तो सभी चीज़, सभी टेस्ट इसके अंदर हमें लिखने होते हैं। देन उसके बाद आता है हमारा मेडिकल मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट। हम कौन कौन सी मेडिसिन patient को दे रहे हैं, सो मेडिकेशन लिखेंगे हम patient को हम कौन कौन सी दे रहे हैं, या लाइक ऑगमेंटेशन हम दे रहे हैं patient को, डोलो दे रहे हैं, पेन दे रहे हैं, ठीक है। तो ये सभी मेडिकेशन हम लिखेंगे हमारी serial wise. Then dose, dose कितनी दे रहे हैं और रूट यानी हम कितने ग्राम दे रहे हैं और किस रूट से दे रहे हैं, ओरली दे रहे हैं, आईवी दे रहे हैं, कैसे हम उसको दे रहे हैं और कितना टाइम यानी कितने टाइम वो डोज दी जा रही है, बीडी दी जा रही है, टीडी दी जा रही है, ओडी दी जा रही है। उसके बाद एक्शन, जो ड्रग्स है उसका एक्शन के या लाइक ऑगमेंटेशन का हमारा है वो क्या हेल्प करती है हमारी रिलीफ इन्फेक्शन हेल्प का, हमारे इन्फेक्शन में रिलीफ प्रोवाइड कराती है। पेन का काम क्या है हमारा, रिलीफ करती है हमारा जितने भी डिजीज़ होते हैं हमारे स्टमक के और इंटेस्टाइन के। सो आपने साथ के मेडिकेशन के साथ के साथ आपने उसके एक्शन में लिखना है, यानी उसका एक्शन किया है। सो ये सभी क्या हमारी मेडिकेशन है।
देन उसके बाद आता है हमारा नर्सिंग डायग्नोज। हम NursingCarePlan बना रहे हैं तो नर्सिंग डायग्नोज हमारा इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर हमारा फर्स्ट है हमारा इम्पेयर्ड हो रहा है गैस का एक्सचेंज, किसकी वजह से, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की वजह से। ये हमारा फर्स्ट डायग्नोस है। सेकंड डायग्नोस हमारा डिस्टर्ब हो रहा है हमारा स्लीप पैटर्न डिस्पीनिया की वजह से। कैसे पता चला, हमारा टायर्डनेस की वजह से और फटीग की वजह से। थर्ड हमारा इम्बैलेंस हो रखा है न्यूट्रिशनल स्टेटस, क्योंकि वो जो बॉडी है वो कंज्यूम कम कर रही है, जिसके कारण क्या हो रहा है, patient का वेट लॉस हो रखा है। नॉलेज डेफिशिएंट, जो patient है उसको नॉलेज कम है रिगार्डिंग देयर डिजीज़ और उसके ट्रीटमेंट के, सो हम उसको फ-, किस कैसे पता चला हमें उससे क्वेश्चन पूछ के, ठीक है। सो ये हमारा नर्सिंग डायग्नोज। अब हम फाइनली आता है हमारा nursing diagnose, nursingcareplan, sorry nursingcareplan हम कैसे बनाते हैं आपको पता होगा। NursingCarePlan में स्टेप कौन-कौन से इंपॉर्टेंट होते हैं। सो फर्स्टली हमारा डिफरेंट डिफरेंट स्टेप हमारे फाइव भी हो सकते हैं, आप सिक्स भी कर सकते हो और आप सेवन भी कर सकते हैं, बट मैं प्रेफर करती हूँ आपको सिक्स, जिसके अंदर आपको कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं होती। जिसके अंदर फर्स्टली आता है हमारा असेसमेंट। असेसमेंट के अंदर हमें करना होता है हमारा subjective data and objective data, ठीक है। उसके बाद डायग्नोस, हमें बताया, हमें ऊपर बात की थी हमारे नर्सिंग डायग्नोस बनाने बनाते क्या क्या पॉइंट है हमारे। सो उसके अंदर हमने बात की थी हमारी इनइफेक्टिव एयरवे क्लियरेंस है, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे हमारा गोल। गोल क्या क्या है हमारे, गोल के बाद आता है हमारा प्लानिंग। प्लानिंग क्या करेंगे हम, जित जो भी हमें patient के ट्रीटमेंट के रिगार्डिंग जो जो हमें करना है वो सभी चीज़ें लिखेंगे हम प्लानिंग के अंदर। आपको ये ध्यान रखना है कि आप प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन में जो भी स्टेप कर रहे हैं वो आपको पॉइंट्स में लिखना है। अगर पॉइंट्स में लिखोगे तो वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा एग्जामिनर को भी और आपको भी अच्छा लगेगा। सो प्लानिंग है, प्लानिंग में जो भी हमने स्टेप्स लिखे वही हमें patient के ऊपर अप्लाई करने हैं, ठीक है। अप्लाई करने के बाद हमें इवेलुएट करना है कि जो patient की कंडीशन है वो कैसी है। सो, ऐसे ही आपको आपके थ्री या फोर ncp आप बना सकते हो इसी ऐसे कि ऐसे ये सभी स्टेप आपको फॉलो करके। देन नेक्स्ट डायग्नोस है हमारा इम्पेयर्ड हो रखा है न्यूट्रिशनल बैलेंस, ठीक है। न्यूट्रिशन का लॉस हो रखा है किसकी वजह से, एनोरेक्सिया, नोजिया, वोमिटिंग, ये इन सभी चीज़ों की वजह से। सो सेम हमारा असेसमेंट करेंगे जिसके अंदर हम सब्जेक्टिव डाटा लेंगे patient का और ऑब्जेक्टिव डाटा। देन हम गोल बनाएंगे, हमें क्या करना है, एडिक्वेट न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना है patient को। उसके बाद हम प्लानिंग करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे patient के ऊपर एंड हम इवेलुएट करेंगे ये सभी चीज़ें।
देन उसके बाद थर्ड नर्सिंग डायग्नोज आता है हमारा, जो है patient के अंदर रिगार्डिंग देयर डिजीज़ उसकी जो नॉलेज है वो कम है, ठीक है। सो असेसमेंट में सब्जेक्टिव डाटा वही सेम हमारा ऑब्जेक्टिव डाटा, गोल में हम करेंगे इंक्रीज नॉलेज patient की regarding their disease and their treatment. Intervention में हम स्टेप्स फॉलो करेंगे हमारा वन बाय वन पॉइंट में ये हमें लिखने हैं, एंड इम्प्लीमेंटेशन में वो हमें अप्लाई करने हैं, एंड इवेलुएशन हम चेक करेंगे patient को उस चीज़ के रिगार्डिंग नॉलेज हो गई है या नहीं। सो, ये था हमारा नर्सिंग डायग्नोज। उसके बाद आता है हमारा हेल्थ एजुकेशन। हम patient को हेल्थ एजुकेशन क्या क्या प्रोवाइड करा सकते हैं। एक्सप्लेन करेंगे हम patient को dietary modification including avoidance of high fibre diet. उसको बोलेंगे कि आपको हाई फाइबर डाइट या हाई ऑयली जो कंटेमिनेट डाइट है उसको अवॉइड करना है, अवॉइड करना है सिगरेट स्मोकिंग और अल्कोहल को, ठीक है। मेडिकेशन लेनी है टाइम टू टाइम जो कि डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किए हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीबायोटिक जो ड्रग्स हैं। उसके बाद हम एडवाइस करेंगे जो फॉलोअप में मेजर्स है वो टाइम टू टाइम उसको करने हैं और मेडिसिन लेनी है प्रॉपर टाइम पे। एक्सप्लेन इंपॉर्टेंस ऑफ, उसको बताना है कि रेस्ट एंड स्लीप की कितनी इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में, सिक्स टू एट आवर्स आपको स्लीप लेनी ही लेनी है। उसके बाद हम एडवाइस करेंगे patient को रेगुलर एक्सरसाइज के लिए, वॉकिंग के लिए, फ्लेक्शन के लिए, एक्सटेंशन के लिए। ये सभी चीज़ें आती है हमारी हेल्थ एजुकेशन के अंदर। उसके बाद फ्रेंड्स लास्ट में आता है हमारा बिब्लियोग्राफी, ठीक है। बिब्लियोग्राफी के अंदर क्या करते हैं हम, जो आपने जहाँ से भी आपने कंटेंट लिया है, यानी आपने गूगल से लिया है या किसी फर्दर बुक से लिया है या फिर आपको यूट्यूब से लिया है, जहाँ से भी आपने अपना कंटेंट लिया है वो यहाँ पे लिखना होता है। लाइक गूगल से लिया है तो आपको साइट लिखनी होती है एच टी टी पी स्लैश जहाँ से भी आपने कंटेंट लिया है। सो ये था हमारा आज का nursing care plan. ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.